प्यारे दोस्तों, WWE में धूम मचाने वाले 7 फिट 1 इंच लंबे इकलोते भारते वल्ड हैवी वेट चैंपियन दी ग्रेड कली आज भी भारत की शान है। चाहे खली जान रेलिंग से दूर हो पर उनके नाम से आज भी बड़े बड़े रेसलर काप उटते हैं। आपको बता दें खली ने ये मुकाम ऐसे ही हासिल नहीं किया। इसके पीछे खली का बहुत बड़ा संगर्श शिपा हुआ है। तो आज किस वीडियो में आपको खली की संगर्श भरी लाइव और वाइव के बारे में बताएंगे। अगर आप भी खली को करते हैं पसंद तो वीडियो को लाइक जरूर करें। दोस्तों खली का रियल नेम दलिप सिंग राणा है और इनका निकनेम जी एंड सिंग और दिग्रेट खली है। इनका जन्म 17 अगस्त 1922 को धैराइना हिमाचर परदेश में एक गरीब परिवार में हुआ था। और ये 2020-4040 साल की हो चुके हैं खली प्रोफेशन्स एक रेसलर और एक्टर हैं। आपको बता दें खली के घर की इस्तिती खराब होने के कारण इनकी पड़ाई नहीं हो पाई और खली अपने परिवार का पेट पालने के लिए बच्पन से ही मजदूरी में लग गई। उस समय खली की हाइड देख उन कुछ फायदा नहीं होता। जब खली नोकरी छोड़ अपने घर वापस जाने की सोच रहे थे तब उन पर पंजाब पुलिस ओफिसर की नजर पड़ी और यहीं से उनका जेवन शुरू हो गया। खली पंजाब पुलिस ओफिसर बन गए और साथ मेवे जिम कर अपनी बोड कि मौत तक हो गई। इसके बाद खली ने 2 जनवरी 2006 को WWE में कॉंट्रेक्ट साइन किया और भारत के पहले रेसलर बन गए। फिर खली ने अंडर टाइकर, बटिस्टा और मार्क हैंडी जैसे खतरनाक रेसलर को 10 मिनट के अंदर हरा दिया था। आपको बता दें खली साल 2007 औ और होबा जैसी बॉलिवूड मुवी में भी काम कर चुके हैं। आपको बता दें दिगरेट खली ने नवंबर 2014 में रेसलिंग के दुनिया से सन्यास ले लिया और आगे के लिए प्लान बनाया कि इंडिया में ही WWE के स्टार फाइटर की फोच त्यार करेंगे। इसके लिए उन्होंने इंडिया में कई ब्रांच भी खोले। चले दोस्तों मिलाते हैं आपको इनकी फैमली से। खली के पिता का नाम जोलराम था जो कि एक किसान थे और मान टंडी देवी है। दोस्तों खली ने फरवरी साल 2002 में हरमिंदर कोर से शादी की जो कि एक सेलिबरीटी है। तो दोस्तों एक खली की संगर्ज भरी लाइफ आपको खली कैसे लगते हैं कॉमेंट सेक्शन में हमें जरूर बताएं।